तो यार जैसे कि आप जानते कि मैंने सीरीज चलाई हुई थी क्रेश कोर्स और हिस्ट्री पे हम इसमें डिसकस करते करते हमने कहां से स्टार्ट किया था हमने कॉंग्रेस की स्थापना से लेके उसके पहले जो माहूल बना मतलब कौन से फैक्टर रहे जिसने फाइनली कॉंग स्थापनां करवाई दियर नमने देखे दें एक्स्टेमिस्ट देखे दैन मने देखा कि यार काईसे होम रुल मुमेंट कि स्था कि सटार्टिंग हुई थी एंड उस होम हूम representations में क्या-क्या निकलके आया यह सारी बात हम देख चूखזה आज इसी में आगे बढ़ते हुए इस पार्ट 6 अब हम इसमें स्टार्ट करने जा रहे हैं गांधियन एरा गांधी मतलब भाई बात वही ना गांधी के रोल को लेके हमेशा ही लोगों में डिसकेशन होती रही है आपने आपने कभी ने कभी अपने पेरेंट्स के थूर या अपने टीचर्स के थूर गांधी के रही है फ्रीडम स्ट्रगल में बट गांधी का रोल मतलब कुछ एक अलगी लेवल का है हर कोई जानता है गांधी को हमारे राष्ट्र पिता का दर्जा मिला हुआ है गांधी को तो फाइनली मतलब मैं बताऊंगा आपको कि वह पूरा घटना करम है क्या कैसे गांधी जी ए उनके सामने जुकना लगा एंड अल्टिमेटली उनके करे गए प्रियासों की मदद से भारत को आजादी मिल सकी तो इसमें कोई दोराई वाली बात नहीं कि गांधी का रोल हमारी इंडिपेंडेंडेंस में सबसे बड़ा रहा है मैं कहीं भी यह डिनाई नहीं कर रहा हूं बड़ अल्टिमेटली किसी एक बंदे को निकाल पूरे पूरे फ्रीडम स्टगल से जिस पर मैं कहूं कि हाँ पूरा यह अपना इंडिपेंडेंस मुमेंट टिका वह मोहंदास करमचंद गांदी है अगर आपको मेरे एफट्स पसंद आ रहे हैं तो डू सब्सक्राइब ट की पीडियाफ चाहिए तो आर आप जाके मुझे टेलीगराम चैनल पर भी सर्च कर सकते हैं वहां भी मैं लर्ण विट सुमित के नाम से एक्जिस्ट करता हूं ठीक है वहां आप जाओगे तो मेरी सारी क्लासिस की पीडियाफ हां पर मिल जाएगी रेगुलर क्विजिस मैं यह किताब ने दिए गांधियन एरा जब से गांधी फ्रीडम स्ट्रगल मुवमेंट में शामिल हुए उसके बाद पूरी की पूरी फ्रीडम स्ट्रगल गांधी के अराउंड ही गुमी है सब कुछ उनके अराउंड हुआ चैकोई बड़ी से बड़ी मुवमेंट हो या फि तो सब कुछ एक बंदे का राउंड गुम रहा है भाई तो हां हो गया गांधी नेरा उननीस सो सतरा से लेके लगबग उननीस सो चवालिस तक रहा गांधी का जोर बिना उनकी परमिशन के चीज़े नहीं हो रही थी उनका तरीका भी कुछ निराला ही था जो आज तक किसी कर्मिशन के ने कभी देखा न था ठीक है इसका एक्जांपल सबसे पहले हमें मिलता हुझ सबसे पहले तो गांधी जी साथ अफ्रीका गई क्यूंते तो गांधी जीका जाना हुआ वह अबदुल्ला एंड कंपनी के लिए केस लड़ने गए थे ठीक है गांधी बहुत कर सकते तृटे इस डब्र में ड्रैवर्वल नहीं करकते गांधी नहीं क्या जब स्क्राइब करें नहीं आप काले है ज gou वाले हैं उनके दिल वाले विल वाले छोड़ो निकलो यहां से तो गांधी बड़े परेशान होगे कि ऐसा क्यूं तो थोड़ी सी भैस बाजी हुई तो मतलब ऐसा ही बोला जाता है थोड़ी सी मार पिटाई भी हुई वहां पे एंड गांधी को ट्रेन से निकाल के फेक दिय एक रात ठंड में गांधी ने बिताई स्टेशन पर तब उनको समझ में आया कि रेशल डिस्क्रिमिनेशन जैसी कितनी बड़ी चीज एक्जिस्ट कर रही है एंड जब मेरा जैसे पड़े लिखा वकील ही इस चीज के सामने नहीं टिक पा रहा तो मेरे जो भारते निवासी पार सब्सक्राद होगा कितने लेवल पनी साथ कर देखी नहीं ठीके लिए लिए चीज़े नहीं बर यह सारे कि सारे भारतियी मुल्ग के लोग के लोग से उनको एक करा उनके अदिकारों के लिए वहां पर लड़े आऊँ ठीक है ओर उनन्योंने एक आश्रम की सथापना करी जिसका नाम टोल्स्टोय आश्रम रखा उन्होंने इसी को फॉइनिक्स आश्रम बोलते हैं यह सारे पेपर की कोशन है वाई किस कंपनी के लिए लड़ने गए किन-किन बंदों से इंफ्लेंस ते गांदी सी जो नोने आश्रम की स्थापन करी थी उस आश्रम का नाम किया वापन उन्हें दा इंडियन ओपिनियन एंड हिंद्स राज दो जन्नल्स निकाले कुशन आ जाते है कुण कुण सी जनल गांदी ने साथ अफरीक में निकाले थे तो वहां निकाले ठीक जी दैन फाइनली नो जन्वरी 1915 9 जन्वरी 1915 को गांदी जी भारत लोटे उनके पॉलिटिकल गुरु गोपाल कृष्ण गोखले जी के कहने पे गांदी भारत लोटे ठीक है स्टार्टिंग में एक से डेड़ साल एक से डेड़ साल गांदी जी ने कोई ऐस सच पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं करी एक एक से डेड़ साल मलब पॉलिटिकल वैसे तो बहुत बड़ा काम कर रहे थे उन्होंने पूरे भारत का दोरा किया वो देखना चाहते थे कि भाई जो हमारी पॉलिटिकल पालिटी एक्जिस्ट कर रहे हैं इतने पड़े लिके समझदार लोग है फिर भी यह मतलब अंसक्स नहीं जाती है इसमें नहीं कोई बहुत ही खास रिप्रेजेंटेशन है वही कुछ चंद पड़े लिखे अमीर इंडस्ट्रिल के इंडस्ट्रिलिस्ट कैपिलिस्ट लोग यही सब है राइट है तो इन सब बातों को सोचते समझते हैं उन्होंने सोचा कि भाई मैं बात करी वह कब आया कि 1917 में उनको इन्वाइट करा राजकुमार शुकला एक किसान थे एक किसान थे राजकुमार शुकला चंपारन में चंपारन कहां पर है बिहार में वहां पर में इन्वाइट करा हैं बोला कि सब हमारे साथ ना बहुत गलत हो रहा है गांदी ने का जी क्या एकड़ लैंड है ना तो उसमेंसे तीन एकड़ यानि तीन वाइब बीस ओफ थ्रीवाइब ट्वेंटी पार्ट ओफ मैं लैंड मुझे हमेशा नील की खेती करनी पड़ेगी या इंडीगों की खेती करने पड़ेगी एंड इस पर रेट भी जो अंगरे चाहेंगे अपने मन मार्ग दरशन करो गांदी जी वहां पर गए गांदी जी का सिब्सक्राइब का कि क्या हो रहा है तो गांदी ने सब मेरे पीछे बस आके बैठ जो कुछ नहीं करना कि कुछ नहीं करना है कि जब सब लोग बैठ गए ऑप जी तिन्त काट्य सिस्टम खतम करो कि खतम कर देंगे तो आप काम पर आज आजा वे सारे काम काम करने लग जाओंगे गांदी की जीत हुई गांदी को पहला मौका पहली बोल पे गांदी ने सीधा-सीधा सिक्सर मार दिया था और ने बात समझ में फिर उनको दूसरा मौका मिला 1917 में 1917 में खेड़ा केड़ा सत्यगरा बोलते हैं गांदी जी का पहला सत्यगरा मोमेंट खेड़ा सत्यगरा गुजरात में धा क्या वहां के जो किसान थे उन से ज़्यादा है यक्टेक्स की वसूली करी जा रही थी ठीक है टेक्स ज्यादा लिया जा रहा था एंड ये टाइम वो था जब भाई देश में सूखे किस्ती थी तो भाई सूखा है मालब फसल होनी रहे उपर सापको टेक्स भी जा दे दे ठीक है इस चीज के अगेंस्ट वो लोग मालब बहुत परेशान थे देन फाइनली उने ग करना ही कुछ नहीं है जी नहीं देंगे बात कतम है कि फाइनली डिस्टिक अथोर्टिस को जुकना पड़ा एंड आये जी बताओ जी क्या दिक्कत है कि यह टेक्स वेक्स हमें ज्यादा समझ में नहीं आ रहा ठीक है यह नहीं होना चाहिए दैन फाइनली फाइमाइन कमीश पास बंदा दंगा फसाद करें तो किसी जूम में अंदर कर दें कि बात समझ पारें आप दो बोल दो चक्के कि 1918 में फाइनली एक और मोमेंट आया एहमदाबाद मिल स्ट्राइक का वहां पर क्या था जो वहां के मिल वर्कर्स थे वह चा रहे थे हमारे जो सैलरी है उसमें 35 परसेंट का हाइक हो जाए वहीं पर जो मिल ओनर था वह चा रहा था बारा परसेंट दूंगा मैं यह बंदे तो आप थोड़ा कुछ करो समालो कुछ गांदी भूखरताल बे बैठ गए एमदाबाद मिल स्ट्राइकर्स की उसमें भूखरताल बैठे हो उनके पीछे बहुत सारे लोग बैठ गए अल्टिमेटली मिल ओनर को जुकना पड़ा एंड जो गांदी चाते तो बात माननी जिनको को पूछता नहीं था आज मतलब सीधा मतलब एक बंदा आया है उसको प्रॉब्लम बताओ अल्टिमेटली सीधा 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 सोलूशन दे देगा आज ऐसी बात होने लग गया तो भाई साब टाइम वह आ गया था गांदी जी के एक बात बोलने पर पूरा देश मतल सब क्या जितने भी यह मजदूर किसान वर्ग के लोग थे पहली बार को बंदा आया था यार जिसने मतलब सच में मतलब दुख हर लिए थे लिटरली दुख हर लिए तो गांदी की फैन फोलूइंग होई बड़ी जबर्दस यही जाने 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 लग गया कि कोई तो बं सब्सक्राइब उठाने कोशिश करी अंगरोजी ने कहा कि गांदी ऐसा है यार अभी न यह वर्ड वर्वर वन का समय चल रहा है हमें फोजी वोजी चाहिए तो आप प्लीज अपने देश के लोगों से अपील करो कि वह लोग ज्यादा ज्यादा लोग फोज में भरती हो ग पड़ेने के लिए भारत की तरफ से ठीक है गांदी को रिक्रूटिंग एजन्टी बोला गया और इनको टाइटल भी दिया गया केस तरह हिंद को समझ में आई गांदी का आगमन 9 जिन्वरी 1915 जिसको आजम प्रवासी भारती दिवस के रूप में बनाते हैं उसके बाद ग है बात समझ में आ रही है यह दो कोशन कि में डाल रहा हूं स्टीटमेंट 1 सुバイस योabord इन्डिा नॉमन फो के इनडिया सिविल इस सबस्क्रीड केreteब काहिं लिग आफ्यमा गांदी इनुद्वा आपमघानदी दोबहा लौंच करो पहले सिबलेस्वी इंडिया में इंडिया में स्टेटमेंट 2 इड़ास प्रोटेस्ट अगेंस्ट अगिंजिस्टिस में डेन आउट आउट इंट फार्मर्श जितने भी अपने किसान भाई थे उनकी दुख के व्याता के मतलब है सारा माम तो सबस्क्राइब कर दो तो मेरे यूट्यूब चैनल की पीडिएफ के लिए आप जा सकते हो लर्ण विट सुमिट टेलिग्राम चैनल पर भी अगरा स्पेसिफिकली एर्फोस एक्षन वाई की त्यारी कर रहे हो तो भाई साब जरूर मुझे फोलो करो अनकेडमी पे बहुत बच्चे मुझसे उल्ले समझ मैं तो चलिए फिर खतम करते हैं आज की क्लास को ठीक है मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरे फट्स पसंद आ रहे हैं सुरक्षित रहिए मेहनत करते रहिए जय हिंद जय भारत